दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. mumbai police को लेकर अभी-अभी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। mumbai police ने एक बार फिर से एक बहुत ही बड़ी कार्रवाई की है और इस बड़ी कार्रवाई में दो बड़े ऑफिसर्स को जो है गिरफ्तार किया है। अब इन दो ऑफिसर्स की गिरफ्तारी की वजह से Uddhav thackeray गवर्नमेंट की मुश्किलें काफ़ी ज़्यादा फिर से बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। इसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि पिछले काफ़ी टाइम से आप देख रहे होंगे कि महाराष्ट्र सरकार के कई बड़े मंत्री और नेता किसी न किसी भ्रष्टाचार के आरोप में फंस रहे हैं। साथ में ही कुछ दिनों पहले अभी वसूली का एक मामला सामने आया था, जहां पर सचिन वझे से लेकर परमबीर सिंह, मतलब कि चाहे वो पुलिस ऑफिसर हो या कमिश्नर हो, सारे के सारे लोग किसी न किसी आरोप में फंस रहे हैं। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक और फिरौती का मामला जो है वो पब्लिक के सामने आया है और सबसे बड़ी बात कि इस फिरौती वाले मामले में भी कई पुलिस ऑफिसर जो है शामिल थे और इनमें से दो पुलिस ऑफिसर को जो है गिरफ्तार कर लिया गया है और एक जो है मुख्य आरोपी जो है इस केस का वो जो है फरार हो चुका है। जैसा कि अभी अपडेट आ रही है, इसमें बताया जा रहा है कि एपीआई नितिन कदम और साथ में ही पीएसआई समाधान जामदादे को जो mumbai police है उनकी टीम ने इसको जो है गिरफ्तार किया है और साथ में ही इसमें जो एक मुख्य आरोपी है वो ओम वांगटे, जो कि एक पीआई की पोस्ट पर था, वो जो है पूरी तरह से फरार हो चुका है। इन तीन के तीनों लोगों के ऊपर आरोप है कि ये तीन के तीनों लोग जो है ईडी की डर से करोड़ों रुपए का माल जो है ला रहे थे और इसमें जो कारोबारी हैं अंगदिया और कुरियर कारोबारी जो हैं पिछले काफ़ी टाइम से मुंबई में, उनसे जो है ये करोड़ों रुपए की वसूली किया कर रहे कर रहे थे और अब जो है फाइनली इनकी पोल जो है पूरी तरह से खुल चुकी है और इनमें से दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और तीसरा जो बंदा है वो पूरी तरह से फरार है। आपको बता दूं कि mumbai police की सेंट्रल इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा ये कार्रवाई की गई है। इसका नेतृत्व पहले जो है सचिन वझे करता था। सचिन वझे जो कि एनआईए के द्वारा पहले ही एंटीलिया केस में गिरफ्तार कर लिया गया है, वो जो है पहले इस यूनिट का नेतृत्व किया करता था और अब इसी कांड में जो है फिर से दो पुलिस वालों को गिरफ्तार किया गया है और एक जो है पूरी तरह से फरार है। अभी जैसा कि अपडेट आ रहा है, इसमें बताया जा रहा है कि ये जो नया मामला है ये पब्लिक के सामने तब आया जब mumbai police आयुक्त हेमंत नागराले ने इस पर ध्यान दिया और उनके द्वारा इस पर जो है कार्रवाई करने का आदेश दिया गया। जैसे ही हेमंत नागराले ने इस पर जो है कार्रवाई करने का आदेश दिया और इसमें जब कार्रवाई की गई तो इसमें जो है दो पुलिस वालों को पाया गया कि वो जो है पिछले काफ़ी टाइम से करोड़ों रुपए की करोड़ों रुपए की वसूली कर रहे थे, वो भी व्यापारियों से, और साथ में ही अभी जो है उनमें से दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और तीसरा जो है अभी फरार है। देखते हैं आने वाले टाइम पे इसमें क्या कार्रवाई की जाती है। अब इसमें Uddhav thackeray सरकार जो है उसकी मुश्किलें इसलिए बढ़ रही है क्योंकि लगातार उनकी गवर्नमेंट में जो पुलिस वाले हैं और साथ में ही जो पॉलिटिशियन हैं एक साथ पूरी तरह से एक्सपोज हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इससे जो है महाराष्ट्र सरकार की जो महाराष्ट्र सरकार में जो Uddhav thackeray की सरकार है उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बन रहा है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।